Hello friends, circle of education welcomes you. अपने इंडियन ऑथर की सीरीज़ में हम Mulk Raj Anand कर रहे हैं, जिसके ऊपर दो वीडियोस ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हो चुकी हैं। लास्ट वीडियो में हमने इनकी मोस्ट फेमस नॉवल अनटचेबल को बहुत ही डीपली डिस्कस किया था, जिसमें समरी, थीम्स, करेक्टर्स वो सब डिस्कस कर लिया था। आज की इस वीडियो में हम इनकी अनदर इंपॉर्टेंट नॉवल जो है वो Coolie डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। Coolie 1936 में आई थी। इस नॉवल को बोला जाता है कि ये highly critical of British rule in India and India's caste system के ऊपर है कि ब्रिटिश रूल जो था इंडिया में उसको क्रिटिसाइज़ किया गया है और इंडिया में जो कास्ट सिस्टम है उसको डिस्क्राइब किया गया है। तो जो नॉवल का प्लॉट है वो एक इर्द गिर्द घूमता है एक लड़के के जिसका नाम है मुन्नू, ठीक है। ये 14 इयर्स का बॉय है, एक 14 साल का लड़का है मुन्नू। कहानी इसी के इर्द गिर्द घूमती है और क्या दिखाते हैं कि पॉवर्टी में कैसे वो सर्वाइव करता है, उसका कैसे एक्सप्लॉयटेशन होता है, सो सोसाइटी के जो भी हमारे स्ट्रक्चर्स हैं उन सबसे उसे कैसे फेस करना पड़ता है। आइए इस नॉवल के करेक्टर्स डिस्कस करते हैं। तो मुन्नू जो है वो हिमाचल प्रदेश से होता है, कांगड़ा हिल्स के पास से। दयाराम जो है वो मुन्नू के अंकल होते हैं, क्योंकि मुन्नू के जो पेरेंट्स होते हैं वो नहीं होते हैं, मम्मी पापा दोनों ही नहीं होते, तो उसको रेज करने वाले होते हैं उनके अंकल दयाराम। तो जब मुन्नू थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो ये लोग गिव अप कर देते हैं कि अब जो है तुम्हें सर्वाइवल के लिए खुद ही काम करना होगा, अब जो है हम तुम्हारा और ख्याल नहीं रख सकते। तो दयाराम जो मुन्नू के अंकल होते हैं वो उसको अपने साथ श्यामनगर ले जाते हैं, जहाँ पे वो एज अ पियोन वर्क करते हैं। कहाँ पे? बाबू नाथुराम एक दूसरे करेक्टर हैं हमारे, जो कि सब अकाउंटेंट हैं इंपीरियल बैंक श्यामनगर में। तो इनके ही यहाँ जो है वो Dayaram as a peon work करते हैं और अब वो अपने साथ मुन्नू को भी ले जाते हैं। तो मुन्नू जो है उनका एज अ सर्वेंट काम करता है, ठीक है। अब तक आपको स्टोरी समझ आई कि मुन्नू के पेरेंट्स नहीं हैं, उनको पालने वाले जो हैं वो उनके अंकल हैं दयाराम। दयाराम जो है वो अब गिव अप कर देते हैं, बोलते हैं अपने सर्वाइवल के लिए तुम्हें खुद काम करना है। तो वो उसको अपने साथ श्यामनगर ले जाते हैं, जहाँ पे जो दयाराम है वो बाबूराम के पियोन होते हैं एक बैंक में, इंपीरियल बैंक में। और अब जो है मुन्नू उनको ज्वाइन कर लेता है और एज अ सर्वेंट काम करता है बाबू नाथूराम के घर में। तो जो बाबू नाथूराम है वो थोड़े से काइंड होते हैं इसके प्रति, मुन्नू के प्रति। और बाबू नाथूराम की ही डॉटर होती है शीला। तो जो मुन्नू होता है ना वो वो सर्वेंट के साथ साथ ही जो बच्चे होते हैं, शीला होती है और उसके जो फ्रेंड्स होते हैं उनको एंटरटेन करने का भी काम करता है, उनका मन बहलाता है मंकी डांस के थ्रू। तो एक दिन क्या होता है, खेल खेल में ही ना मुन्नू अपने करेक्टर में इतना ज़्यादा घुस जाता है कि मंकी डांस करते करते ही वो गलती से शीला को बाइट कर लेता है। तो जब यह होते हुए जो बाबू नाथूराम की वाइफ होती हैं, बीवी उत्तम कौर, वो जो है बहुत मारती हैं, बहुत जो है गंदे तरीके से मुन्नू की पिटाई कर देती हैं। तो जो मुन्नू होता है इन सबसे डर के परेशान होकर भाग जाता है। तो जब वो भागता है तो वो एक नए करेक्टर से मिलता है जिसका नाम होता है सेठ प्रभा दयाल, जो कि ऑनर होता है एक अचार बनाने वाली फैक्ट्री का, पिकल फैक्ट्री होती है एक दौलतपुर में, वहाँ के ये ऑनर होते हैं। तो जो मुन्नू होता है वो इनसे टकराता है, वो भी, ये भी थोड़े काइंड नेचर के होते हैं ये और इनकी वाइफ, तो वो मुन्नू को एक सेफ़ प्लेस प्रोवाइड करते हैं और अपनी फैक्ट्री में काम दे देते हैं। लेकिन जो फैक्ट्री की कंडीशन होती है ना वो बहुत बेकार होती है, मतलब बदबूदार होती है बहुत ज़्यादा, वेंटिलेशन नहीं होता है, बहुत छोटा छोटा छोटे छोटे कमरे हैं, वेंटिलेशन नहीं है, बदबू आ रही है, बहुत देर तक काम करना पड़ता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है और पेमेंट उस हिसाब से नहीं होती है। तो वहाँ की कंडीशन बहुत बेकार देखने को मिलती है। फिर कुछ टाइम बाद हमें ये देखने को मिलता है कि जो सेठ प्रभा दयाल हैं वो अब बैंकरप्ट हो चुके हैं, क्योंकि उनके जो पार्टनर हैं गणपत, उन्होंने उनको चीट किया है। तो अब जो है मुन्नू को वहाँ से भी जाना पड़ता है। तो मुन्नू अब डिसाइड करता है कि अब वो एज अ Coolie वर्क करेगा। तो जब एक काम के ही दौरान एक बार उसको मिस मेंस वॉरिंग की जो गाड़ी होती है ना, कार होती है, वो हिट कर देती है। तो ये थोड़ा सा बाय नेचर ये भी थोड़ी सी काइंड होती हैं, ये इसको अपने साथ शिमला लेके चली जाती हैं वापस से, और वहाँ पे वो जो है काम करता है एज अ रिक्शा पुलर, ठीक है, वो उनके लिए रिक्शा पुल करने का काम करता है। तो ये जो भी इनके लाइफ में कंडीशन आ रही होती है मुन्नू के, ये सब जो है ना उसको फिजिकली बहुत ज़्यादा वीक कर देती हैं, जिससे वो धीरे धीरे बीमार पड़ जाता है और टीबी के कारण जो है उसकी डेथ हो जाती है जब वो फिफ्टीन ईयर्स का ही होता है। और इस तरीके से जो है नॉवल एंड होती है। एडविन मुइर जो है उन्होंने इनकी Mulk Raj Anand की जो नॉवल है Coolie, इसको एक करेक्टर नॉवल बोला है। कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ है, आप लोग नोट कर लेना। उम्मीद है आपको ये नॉवल समझ आ गई होगी, Coolie. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नॉवल की बात करें अगर, तो वो आई थी 1937 में Two leaves and a bud. तो इसका जो टाइटल है वो एक सॉन्ग होता है, जब वहाँ पे वर्कर काम कर रहे होते हैं ना चाय के बगान वगैरह में, तो वहाँ पे वर्कर काम कर रहे होते हैं तो वो एक गाना गा रहे होते हैं, तो उसी गाने से इसका टाइटल लिया गया है। गाना क्या होता है, I will make a good sheaf plucking plucking two leaves and a bud, ठीक है। तो इसी नॉवल पे जो Mulk Raj Anand की ये नॉवल है Two leaves and a bud, इस पे एक हिंदी मूवी बनी थी जिस, जिसका नाम था राही, और इसमें जो एक्टर थे वो देव आनंद थे। और बाद में इस पे एक इंग्लिश मूवी भी बनी थी जिसका नाम था वेफेरर। कई बार इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है तो आपको याद रखना है। नॉवल की थीम की बात करें अगर, तो novel deals with the topic of oppression of the poor, कि पुअर जो होते हैं, जो गरीब तबका होता है सोसाइटी का, वो कैसे जो है सर्वाइव कर रहा होता है, उनकी क्या सिचुएशन होती है सोसाइटी में। तो यहाँ पे उनकी पैथेटिक सिचुएशन को दिखाया गया है, जो लेबर्स होते हैं आसाम में, उनकी कंडीशन को यहाँ पे ऑथर ने दिखाया है। तो यहाँ पे बेसिकली अगर सेटिंग की बात करें तो यहाँ पे आसाम टी प्लांटेशंस दिखाया गया है, आसाम के चाय बागान दिखाए गए हैं। ये एक स्टोरी है एक ऐसे किसान की जो अपनी डॉटर को बचाने की कोशिश करता है, प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है एक ब्रिटिश सोल्जर से।
लेकिन इंडिया का जो उस वक्त जस्टिस सिस्टम होता है वो बहुत ज़्यादा बायस्ड होता है ब्रिटिश लोगों के लिए, तो वो जो है वो उसको जस्टिस नहीं मिल पाता है। बेसिकली नॉवल की थीम जो है वो ये है। करेक्टर्स डिस्कस कर लेते हैं। करेक्टर्स है गंगू, जो कि एक पंजाबी मिडिल एज्ड फार्मर है होशियारपुर में। उसकी वाइफ है सजनी और उनकी डॉटर का नाम है लैला। आइए अब समरी डिस्कस करते हैं। तो जो गंगू होता है वो अपनी ज़मीन जो है वो ज़मीन का टुकड़ा होता है वो खो चुका होता है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा उधार होता है। तो वो क्या करता है, अपनी फैमिली के साथ अब असम चला जाता है इस होप में कि वहाँ के चाय के बगान में वो काम करेगा। लेकिन जब उसको लगता है कि वहाँ पे उसको एक स्लेव की तरह काम करना पड़ेगा, एक लेबर की काम कर, तरह काम करने पड़ेगा, तो बहुत होपलेस हो जाता है क्योंकि इससे पहले वो खुद की ज़मीन पे काम किया करता था मालिक के तौर पे। तो स्केलर करके एक जगह होती है जहाँ पे वो अपनी फैमिली के साथ रह रहा होता है। एक करेक्टर होते हैं जॉन डेला हावे, जो कि कंसर्न होते हैं वहाँ की कंडीशंस के बारे में और जिस तरीके से वहाँ के लेबर्स को ट्रीट किया जाता है, जिस कंडीशन में वो रह रहे होते हैं, उसके लिए ये बहुत ज़्यादा कंसर्न होते हैं। तो जो वहाँ के बॉस होते हैं ये उनसे एक बारी बात भी करते हैं, रिक्वेस्ट भी करते हैं इसको इम्प्रूव करने के लिए, जो कि होते हैं चार्ल्स क्रॉफ्ट कुक। लेकिन ये जो होते हैं बहुत ज़्यादा क्रूएल होते हैं, बहुत रूड होते हैं, ये इसको मना कर देते हैं। तो जो गंगू की वाइफ होती है सजनी, वो क्लोरिया के कारण उसकी डेथ हो जाती है। तो जब उसकी वाइफ की डेथ हो जाती है तो उसकी बॉडी को क्रिमिनेट करने के लिए, फ्यूनरल के लिए गंगू जो है वो पैसा माँगता है बूढ़ा साहिब से, जो कि अल्टीमेटली चार्ल्स क्रॉफ्ट ही है, लेकिन वो मना कर देता है, उल्टा उसको डांट के भगा देता है कि तुम तुम जो है टच भी मत करना मेरे को, ऐसा उसको वार्न करके भगा देता है। तो वो फ्यूनरल के लिए जो है बनिया से पैसा उधार लेता है और अपनी वाइफ का क्रिमिनेट करता है। एक और इसमें ब्रिटिश करेक्टर है, वो है रेजी हंट, जो कि एक वाइट टी प्लांटर होता है। ये क्या करता है, जब ये लैला को देखता है तो उसकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाता है, उसको सड्यूस करने की कोशिश करता है। लेकिन जब गंगू ये देखने देख रहा होता है तो वो उसको बचाने की कोशिश करता है, उसको रोकता है। तो रेजी क्या है उस वक्त फायर कर देता है, बंदूक चला देता है और गंगू की डेथ हो जाती है। तो बाद में रेजी के ऊपर चार्ज तो बहुत ज़्यादा फाइल होते हैं इसके गंगू के मर्डर के, लेकिन जो वहाँ का बायस्ड जस्टिस सिस्टम होता है, वाइट जूरी होती है, वो रेगी को नॉट गिल्टी डिक्लेयर कर देती है। तो यहाँ पे जो करेक्टर है ना चार्ल्स क्रॉफ्ट कुक, इसको सिंबल ऑफ कैपिटलिस्टिक दिखाया गया है और ये इसको सिंबल ऑफ एक्सप्लॉयटेशन के तौर पे दिखाया गया है। उम्मीद है आपको समरी समझ आ गई होगी two leaves and a bud की। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नॉवल है इनकी lament on the death of master of arts, जो कि आई थी 1939 में। ये जो है आनंद की शॉर्टेस्ट नॉवल है, जिसमें सिर्फ 66 पेजेस हैं और इस नॉवल को डेडिकेट किया है मारियन एवंस को। ये एक ट्रेजिक नॉवल है, ठीक है, जिसमें कैरेक्टर जो मेन है उसका नाम है नूर, जिसको एमए की डिग्री मिलती है, वो एक क्लर्क बन जाता है पोस्ट ऑफिस में, लेकिन उसको वो काम ये पसंद नहीं आता है क्योंकि उसको लगता है कि मेरी डिग्री जो है वो ज़्यादा है और उस हिसाब से मुझे काम नहीं मिल रहा है। तो उसकी वो एक तो परेशान रहता है, ऊपर से उसकी एनर्जी, उसकी will power ख़त्म हो जाती है, बट वो स्टिल काम कर रहा होता है।
और इसी बीच जो है वो बीमार पड़ जाता है, टीबी का पेशेंट बन जाता है, बेड रिडन हो जाता है। और फिर कहानी शुरू होती है जब वो अपने पास्ट को रिमेंबर कर रहा होता है कि वो किस तरीके से एम्बिशियस हुआ करता था, और ये सब सोच के वो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट हो जाता है। यंग एज में ही उसकी मदर की डेथ हो जाती है जब वो चाइल्ड होता है, उसके टीचर्स उसको मारते पीटते हैं। फिर इसी बीच कैसे वो धीरे धीरे कॉलेज की तरफ मूव करता है, कॉलेज ज्वाइन कर लेता है, एजुकेशन कंप्लीट होती है उसकी। एजुकेशन कंप्लीट होने के बाद उसके ऊपर बर्डन आ जाता है अचानक से अरेंज मैरिज का। हालांकि वो अरेंज मैरिज के फेवर में नहीं होता है, वो अपनी मैरिड लाइफ को एंजॉय नहीं कर पा रहा होता है। फिर उनकी एक डॉटर हो जाती है, तो मतलब वो खुश नहीं होता है, वो फिज़िकल पेन, मेंटल पेन जो है वो सफ़र कर रहा होता है। और इसी बीच जो है उसकी डेथ हो जाती है। तो ये जो है स्टोरी है lament on the death of master of arts. उम्मीद है इन तीनों ही नॉवल की जो आज हमने डिस्कस किया है आपको समरी बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी के इनके जो नॉवेल्स हैं उनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। So thanks for watching this video. और अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियोस को लाइक करें और आपके जो भी सजेशंस हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thanks for watching this video.